नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ प्रियंका यादव। priyanka trick rasoi में आपका स्वागत है। आज बनाएँगे aalu gobhi matar ki sabji, sukhi sabji, जो सबको पसंद आने वाली है। मैंने ले लिया है गोभी, आलू, अदरक, मिर्ची, लहसुन, टमाटर। हम इसको काट लेते हैं। पहले गोभी को काटेंगे। मैंने धुल लिया है गोभी को। मैंने गोभी काट लिया है, उसको थोड़ा सा हल्का सा उबालेंगे। उबालने से हमारी सब्ज़ी अच्छी बनती है और आसानी से पक भी जाती है। और इसमें जो कीड़े मकोड़े मतलब हल्का फुल्का जो कीटाणु होते हैं वो भी मर जाते हैं, अच्छे से निकल जाते हैं। मैंने सब्जी वो सब्जी को भी काट लिया है। दो चम्मच तेल डाला है। अब हम आलू को डालेंगे, हल्का फ्राई करेंगे। बिना पानी के बनाएँगे तो थोड़ा सा फ्राई करने से पक जाएगी तो अच्छा रहेगा, कच्ची नहीं रहेगी आलू मेरी। देखिए दोस्तों, आलू फ्राई हो चुका है, थोड़ा थोड़ा गोल्डन ब्राउन हो गया है। इसको निकालेंगे। अब बचे हुए तेल में गोभी को भी फ्राई करेंगे। देखिए हमारी गोभी फ्राई हो रही है, लगभग हो चुकी है, थोड़ा बहुत और करेंगे। अब गोभी को निकाल लिया है। अब हम तड़का डालेंगे। इसमें हमने जी एक चम्मच जीरा डाला है, चुटकी भर हम मेथी डालें। आप चाहें तो खड़ा मसाला भी डाल सकते हैं इसमें तड़के में। अदरक डाला और लहसुन, इसको गोल्डन ब्राउन होने देंगे। मिर्ची डाला है। इसके बाद हम प्याज डालेंगे। प्याज को हम ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, हल्की सी करेंगे।
मटर भी डाल दिए हमने। दोस्तों, मटर प्याज के बाद ही डालें, क्योंकि ऐसे पड़कने लगता है सारा। अब हम सब्जी को डालेंगे। इसको अच्छे से भूनेंगे, मिलाएंगे। हमने ढक दिया है थोड़ी देर के लिए। दोस्तों, हमने गैस को भी मीडियम फ्लेम पे रखा है, हाई नहीं रखा, नहीं जल जाएगी हमारी सब्जी। अब इसमें हम मसाला डालेंगे। एक चम्मच हल्दी डाला है, एक चम्मच में मसाला डाला है, गरम मसाला है, धनिया मिक्स है इसमें। आप चाहें तो लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से। नमक डालेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से, जितनी आपको सब्जी बनाते बनानी है उस हिसाब से डालें। मैं ये दो लोग के लिए सब्जी तीन लोग के लिए बना रही हूँ। इसमें डालेंगे टमाटर, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको एक मिनट के लिए ढक के रखा है। इसमें चलाते रहेंगे, धीमी आंच पे पकाएंगे। देखिए दोस्तों, हमने पानी थोड़ा सा भी नहीं डाला है। हमारी सब्जी बन गई है, मतलब पक चुकी है, हल्की हल्की बस है। इसको tipin में भी दे सकते हैं अच्छे से, क्योंकि लीक नहीं करता। ये देखिए हमारी सब्जी बन के तैयार है। देखिए दोस्तों, खाने में कितनी अच्छी लग रही है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। बाय बाय, धन्यवाद।